हेलो फ्रेंड्स मैं सुभम वेलकम टू माई यूट्व चैनल सुभम फ्यूचर पॉइंट्स डेली करेंट्स अफेर्स बाई सुभम सर। फ्रेंट्स डेली करेंट्स अफेर्स को देखने के लिए चैनल को सबस्ट्राइब कीजिए वेल आइकन को प्रेस करिजिए ताकि मैं क हो भी वीडियो अपलोड करूँ तो पहला नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो देजी ना करते हुए क्रिंट्स अफेर के पहले क्वेस्टन पर आते हैं देखते हैं पहला क्वेस्टन का है फ्रेंट्स एसी आई हांकी चैंपियंसिप 2023 विजेता टीम कौन सी रही है तो विजेता टीम कौन फ्रेंट्स ए भारत है विजेता टीम नेश्ट हाल ही में चर्चा में रही इस पंज सहर योजना का संबंद कीस से है इस पंज सहर योजना का संबंद कीस देश से है फ्रेंट्स तो इस पंज सहर हमारे चाइना में आयो ज किस भारती को UK संसद ने ससक्त महिला आइकन से पुरसकार किया है तो फ्रेंट्स ए है महिला हमारा मायरा ग्रोवर जी है जिसे UK संसद ने ससक्त महिला के रूप में सम्मानित किया है नेश्ट देखेंगे फ्रेंट्स क्वेश्चन नमबर चार जमीनी इसतर से 120 मीटर उचा पवन उर्जा छमता के मामले में देश का सीर सराज कौन सा है तो पवन उर्जा के मामले में देश का सीर सराथ गुजरात है फ्रेंट्स देखेंगे नेश्ट क्वेश्चन पर चलते हैं नेश्ट क्वेश्चन है फ्रेंट्स हमारा नीती आयोग ने किसके सहयोग से देश के स्कूली छात्रों के लिए नेशनल स्पेस इनोवेशन चैलेंज दोहजार तेश प्रारम किया है क्या फ्रेंस नीती आयोग ने किसके सहयोग से देश की स्कूलों में छात्रों के लिए नेशनल स्पेस इनुवेशन चैलेंज को स्टार्ट किया है इसरो की सहायता से नेशनल स्पेस इनुवेशन मैस चैलेंज को प्रारम किया गया है नेस्ट क्वेशन नमबर सिक से देखेंगे फ्रेंज क्या है हाल ही में भारत का पहला क्रिसी डेटा एक्सचेंज और क्रिसी डेटा प्रबंधक फ्रेमवर्क कहां लांच किया गया है तो यह लांच किया गया है फ्रेंट्स हैदराबाद में हैदराबाद में लांच किया गया है हम next question देखेंगे question number seven देश का पहला unity mall कहां पर इस्थापित किया जाएगा तो देश का पहला unity mall पटना बिहार में लांच किया जाएगा next question है question number eight हाल ही में किस पुगोतर राज ने मुक्षमंतरी सौर मीशन प्रारम किया है तो किस राज ने मुक्षमंतरी सौर मीशन में घाल है राज ने मुक्षमंतरी सौर मीशन को इस्टार्ट किया है next देखे friends हाल ही में देश के पहले डाकगर का खिताब किसे मिला है हाल ही में देश के पहले डाकगर का खिताब किसे मिला है ये माला डाकगर को दिया गया है question number 10 and last question हाल ही में दूसरा इंडिया start-up festival 2013 का आयोजन कहां पर हुआ है हाल ही में दूसरा इंडिया start-up festival 2013 का आयोजन कहां पर हुआ है बेंगलुरू करनाट की राज़धानी बैंगरूरू में इस्टार्ट किया गया है इंडिया स्टार्ट आफ फेस्टिबल 2023 का फ्रेंड्स अधी वीडियो अच्छी लगी हो तो थैंक्स फार वाचिंग फ्रेंड्स अधी आप मारे चैनल पर पहले बार हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वेल आइकन क आल बटम को प्रेस कीजिए ताकि मैं कभी वीडियो अपलोड करूं तो पहला नोटिफिकेशन आपके पास पहुचे और फ्रेंड्स के वीडियो कैसी लगी कमेंट में कमेंट करकर जरूर बताएं थैंक्यू फ्रेंड्स